नमस्कार, आप देख रहे हैं news 24 first express और आपके साथ मैं हूँ ममता सिंह। तो चलिए शुरुआत करेंगे आज की कुछ खास बड़ी खबर से।
एक परिवार की झोपड़ी में आग लग गई। यह आग अतिक्रमण हटाने गई टीम की मौजूदगी में लगी थी, जिसके बाद एक परिवार की माँ और बेटी इस आग की चपेट में आकर काल के गाल में समा गई, जिसके बाद प्रशासन पर हत्या का आरोप लगाया गया। भारी भरकम पुलिस फोर्स, पीएससी और साथ कानपुर नगर से लेकर कानपुर देहात के तमाम पुलिस और प्रशासन के आला अधिकारियों की मौजूदगी कानपुर देहात के इस गाँव में दर्ज हो गई। वहीं एक साथ एक परिवार की दो महिलाओं की मौत और उसका कानपुर देहात के प्रशासन और पुलिस पर एक सवाल था, जिसको लेकर कानपुर देहात के प्रशासनिक अधिकारियों से लेकर प्रदेश के सरकार में हलचल मच गई। वहीं दूसरी ओर विपक्ष भी इस घटना को सियासी दाव समझकर अपनी अपनी चाल अभी चलता नजर आ रहा था। लगातार राजनीतिक दलों का मूवमेंट, सोशल मीडिया पर तमाम टिप्पणियाँ कानपुर देहात पुलिस प्रशासन और प्रदेश के सरकार को खेल रहे थे। वह परिजनों ने प्रशासन के ऊपर आरोप लगाया कि प्रशासन की टीम ने अतिक्रमण हटाने के चलते चलते उनकी झोपड़ी में आग लगा दी और उस आग में उनके परिवार की पत्नी और बेटी जलकर खाक हो गई। कानपुर देहात के रूरा थाना क्षेत्र गाइये मंडली गाँव 24 घंटे के भीतर पूरे प्रदेश में चर्चा का विषय बन गया, जहाँ एक और एक परिवार के दो सदस्यों के जलकर मौत हो गई। वहीं पीड़ित परिवार ने शव का पोस्टमार्टम और अंतिम संस्कार करने से इनकार कर दिया। अब तो शासन से लेकर सरकार तक को कटघरे में खड़ा करके तमाम सवाल खड़े कर दिए कि अगर उन्हें समय रहते इंसाफ नहीं मिला तो वह अंतिम संस्कार नहीं करेंगे। 24 घंटे बीत जाने तक प्रशासन के हाथ पांव फूल गए, लेकिन तमाम कोशिशों के बावजूद जब आला अधिकारियों ने पीड़ित परिवार को प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात कराई तो परिवार मुख्यमंत्री की बातों से संतुष्ट हो गया और जो परिवार मौत पर मांग रहा था उसकी मांगे सरकार ने पूरा करने का वादा कर दिया। मुआवजे के तौर पर एक करोड़ घर के दोनों बेटों को सरकारी नौकरी, पाँच एकड़ भूमि का पट्टा देने की संतुष्टि पक्की कर दी, जिसके बाद परिवार ने मृतकों का शव का अंतिम संस्कार करने और उसे ले जाने की इजाजत दे दी, जिसके बाद प्रशासन ने राहत की सांस ली। वह इस पूरे मामले में पीड़ित परिवार के रिश्तेदार से जब हमने बात की तो उन्होंने अपनी बात को रखते हुए कहा कि वह सरकार के आश्वासन से संतुष्ट हैं। उन्होंने उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक से बात की थी। यह बात वीडियो कॉलिंग के जरिए संपन्न हुई और जो पीड़ित परिवार की मांग थी उसे सरकार ने संतुष्टि भरा जवाब देकर पीड़ित परिवार को संतुष्ट कर दिया। वहीं पीड़ित परिवार के सदस्य का कहना है कि घर के दो सदस्यों को सरकारी नौकरी, एक करोड़ रुपए मुआवजा और पाँच एकड़ भूमि पट्टे की भी जाने की बात पर मुख्यमंत्री ने सहमति जता दी है।
उप मुख्यमंत्री की इस सहमति के बाद परिजनों को इस बात का भी आश्वासन दिया गया है कि उनके परिजनों की मौत पर इंसाफ ज़रूर मिलेगा और दोषी लोगों पर कार्रवाई भी होगी। तो वहीं इस पूरे मामले में मौके पर मौजूद कानपुर जोन के कमिश्नर राजशेखर ने भी पीड़ितों की बात पर सहमति जताते हुए कहा कि पीड़ित परिवार ब्रजेश पाठक से बात करके संतुष्ट हैं, जिसके बाद परिवार ने नर्सरी रोग को पोस्टमार्टम कर अंतिम संस्कार करने की इजाज़त दे दी थी। जिसके बाद पुलिस अधिकारियों की मौजूदगी में पंचनामा भरकर शवों को पोस्टमार्टम हाउस भेज दिया गया। वीडियोग्राफी और डॉक्टरों के पैनल के माध्यम से दोनों शवों का सेंड ए पोस्टमार्टम कराकर बॉडी को परिवार के सुपुर्द कर दिया जाएगा, जिसके बाद कल परिवार दोनों शवों का अंतिम संस्कार करेगा।
देखिए जो परिवार है पीड़ित परिवार उनके कुछ मांगे थी। उस मांगों के संबंध में डिप्टी सीएम साहब से आज वीडियो कॉल के माध्यम से वार्ता हुई है ब्रजेश पाठक जी से और माननीय डिप्टी सीएम साहब ने विस्तृत रूप से उस परिवार को सुना और उनके जो एक एक समस्या थी उसको भी उन्होंने सुना और परिवार के सभी लोगों ने भी उनसे बात की और सभी सुनने के बाद इसमें जो ऐसे मांगे हैं जो स्थानीय स्तर पर पूर्ण की जा सकती है उसके लिए प्रशासन को निर्देश दिए कि उसको तत्काल जो है स्थानीय स्तर पर पूर्ण कर लिया जाए और ऐसे जो मांग है जो शासन स्तर पे है तो उनको कवरिंग लेटर ला के शासन को भेजा जाए ताकि शासन जो है इस पीड़ित परिवार को ज़्यादा से ज़्यादा जो है मदद उसमें पहुँचाया जा सके।
ब्रजेश जी से। जैसे कि पहले पाँच करोड़ की डिमांड थी या फिर नौकरी की बात थी, ज़मीन की बात थी, घर की बात थी, इसमें से कौन सी ऐसी मांग है जिसके जिस पे अप्रूवल हो गया?
देखिए, जो भी है जो स्थानीय स्तर पे प्रशासन कर सकता है कि जैसा भूमि का आवंटन है, मकान का आवंटन है या राशन कार्ड वितरण करनी है इनको, या जो स्थानीय स्तर पर सुरक्षा है, परिवार को सुरक्षा की आवश्यकता है तो परिवार को जो सुरक्षा देनी है ये स्थानीय स्तर पर ही की जाएगी। और बाकी जो नौकरी की बात हो रही है या मुआवजे की बात हो रही है तो शासन लेवल पे जो है कवरिंग लेटर ला के भेजी जाएगी तो फिर वहाँ पे उस संबंध में परसों की जाएगी।
वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद फिर से हाजिर होंगे ऐसी कुछ खास बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।